नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YT Education में। और आज का Static GK का टॉपिक है भारत के राज्य और उसके राज्यपाल, यानी कि आपको राज्य के राज्यपाल के बारे में मैं बताऊंगा। जी हाँ, अब आपको यहाँ पे बताना है कि उस राज्य का मुख्यमंत्री कौन है, क्योंकि ये क्यूज नहीं है। यहाँ पे मैं आपको जानकारी देने जा रहा हूँ राज्यपाल के बारे में, कौन-कौन से राज्य में राज्यपाल कौन है। लेकिन आपसे एक क्वेश्चन रहेगा कि यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है और यहाँ की राजधानी भी बता सकते हैं, तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिएगा। चलिए, और ये 14 जून 2020 का अपडेट है, ठीक है। यानी कि अगर कल को जाके कुछ चेंजेस होते हैं, है ना, राज्य के राजधानी और सॉरी मुख्यमंत्री और राज्यपाल में, तो आप लोग वहाँ पे थोड़ा सुधार कीजिएगा देखते समय। मान लीजिए बाद में कभी इन फ्यूचर आप लोग वीडियो देख रहे हैं तो इस चीज़ का सुधार जरूर कर लीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं, सभी राज्य और संघ राज्यों के बारे में हम चर्चा करेंगे। दोस्तों चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन दबा के। ओके, भारत का वर्तमान राज्यपाल, जैसे कि अगर हम पहले बात करें दोस्तों अरुणाचल प्रदेश का, तो दोस्तों अरुणाचल प्रदेश के हैं बी डी मिश्रा जी। आप तस्वीरों में देख सकते हैं 3 अक्टूबर 2017 को इनको यहाँ पे कार्यकाल दिया गया है, लगभग 2 वर्ष और दो सौ सैंतालीस दिन इनके पूरे हो चुके हैं। अब बताइए यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश का मुख्यमंत्री कौन है और राजधानी कहाँ है? बिल्कुल आंसर जिनका उत्तर आ रहा है दोस्तों यहाँ पे पेमा खांडू, नोट कर सकते हैं। पेमा खांडू जो है, जी हाँ, पेमा खांडू यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, नोट कर सकते हैं, जी हाँ। और असम, जी हाँ, यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश का, अरुणाचल प्रदेश का राजधानी कहाँ है, जल्दी से कमेंट कीजिए, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे आप लोग का, जल्दी से आंसर कीजिएगा दोस्तों। अरुणाचल प्रदेश का राजधानी है, आंसर हो जाएगा ईटानगर, नोट कर लीजिएगा क्या है, ईटानगर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन आया असम से। असम के राज्य की जो यहाँ पे राज्यपाल हैं वो हैं दोस्तों जगदीश मुखी। तस्वीरों में आप इनको देख सकते हैं। यहाँ पे 10 अक्टूबर 2017 से ये कार्यरत हैं और इनका भी कार्यकाल अभी 2 वर्ष 240 दिन का हुआ है। आपको बता देना चाहते हैं राज्यपाल का कार्यकाल दोस्तों हर राज्य में कम से कम 5 साल का होता है। राज्यपाल को हटाया भी जा सकता है उनके पद से, जी हाँ, महाभियोग लगा के, जैसे कि राष्ट्रपति को हटाया जाता है। लेकिन इसकी नियुक्ति कौन करता है तो यह भी जान लीजिएगा कि इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। ओके दोस्तों, इतना काफ़ी है। तो आपको यहाँ पे आंसर करना है असम के मुख्यमंत्री का नाम क्या है।
जल्दी से आंसर करेंगे सर्बानंद सोनोवाल। बिल्कुल जिनका भी उत्तर आ रहा है दोस्तों यहाँ पे नोट कर लीजिएगा, Sarbananda Sonowal is the right answer. ठीक है, असम की राजधानी होती है दो-, दोस्तों दिसपुर, नोट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर, चलिए आंध्र प्रदेश पे चलते हैं। आंध्र प्रदेश के यहाँ पे जो राज्यपाल हैं दोस्तों वो हैं विश्वभूषण हरिचंदन, नोट कर सकते हैं। इनको तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं। 24 जुलाई 2019 को ये कार्यभार संभाले हैं। अभी यहाँ पे इनके 318 दिन ही पूरे हुए हैं। ठीक है, विश्वभूषण हरिचंदन नोट कर सकते हैं। आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश की, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम बताइए। और यहाँ की राजधानी होती है दोस्तों अमरावती, नोट कर सकते हैं। और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं Y S Jagan Mohan Reddy is the right answer. ठीक है, नोट कर सकते हैं यहाँ पे। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे चलते हैं। उत्तर प्रदेश जो है दोस्तों इसकी जो राज्यपाल हैं वो है आनंदीबेन पटेल, नोट कर सकते हैं। इनका कार्यकाल अभी 313 दिन का हुआ है। इनकी जो ज्वाइनिंग है ये 29 जुलाई 2019 को हुआ है। और उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री का नाम बताइए, सभी कोई जानते होंगे, बहुत ही फेमस पर्सनैलिटी है अभी ये, और मुख्यमंत्रियों की लिस्ट में सबसे देखा जाए तो टॉप पे है। जी हाँ, उनका नाम है दोस्तों योगी आदित्यनाथ, नोट कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ और यहाँ की राजधानी होती है दोस्तों लखनऊ। ये सारे अपडेट आपको लेटेस्ट दिए जा रहे हैं यहाँ पे, इसलिए आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा और ज़्यादा बड़ा नहीं, छोटा सा वीडियो है, इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। उत्तराखंड पे चलते हैं। उत्तर प्रदेश से अलग हुआ राज्य 9 नवंबर सन 2000 को अलग हुआ राज्य उत्तराखंड बना एक, जिसकी राजधानी होती देहरादून। यहाँ के राज्यपाल हैं दोस्तों बेबी रानी मौर्य, नोट कर सकते हैं। चलिए अब आपको यहाँ बताना है कि उत्तराखंड के मुख्यमंत्री का नाम क्या है। देखिए, और एक चीज़ बता दें कि 150 दिन इनका कार्यकाल हुआ है, 5 वर्ष 150 दिन कार्यकाल हुआ है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, 5 वर्ष से ज़्यादा हो चुका है। अब ये हो सकता है कि यहाँ से बदली भी जा सके, इनका ट्रांसफ़र हो सके। तो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं दोस्तों त्रिवेंद्र सिंह रावत। ठीक है, त्रिवेंद्र सिंह रावत जो कि यहाँ के जी हाँ मुख्यमंत्री हैं दोस्तों, नोट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है उड़ीसा पे चलते हैं। चलिए, उड़ीसा के जो राज्यपाल हैं उनका नाम है दोस्तों गणेशी लाल, ध्यान रखिएगा। और ये 29 मई 2018 को यहाँ पे ज्वाइन किए हैं, 2 वर्ष 8 दिन का यहाँ पे इनका पूरा कार्यकाल हुआ है लगभग। ठीक है, और ये आपको बता दें कि गणेशी लाल हैं, ये तस्वीरों में देख सकते हैं इनको। दोस्तों यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम बताइए और यहाँ की राजधानी का नाम। तो मुख्यमंत्री हैं यहाँ पे दोस्तों नवीन पटनायक जी, जी हाँ, बीजू जनता दल से ये बिलोंग करते हैं। और यहाँ की राजधानी है दोस्तों भुवनेश्वर, याद कर सकते हैं तो याद रख लीजिएगा, आप पॉइंट नोट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे चलते हैं, कर्नाटक की तरफ चलते हैं। कर्नाटक के राज्यपाल का नाम है दोस्तों वाजूभाई वाला। ठीक है, आपसे सवाल पूछूंगा, आप आंसर कीजिएगा कि कर्नाटक के मुख्यमंत्री का नाम क्या है।
बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, बी एस येदियुरप्पा। जी हाँ, इनका नाम है बोकांकरे, ठीक है, बोकांकरे सिद्धलिंगप्पा येदियुरप्पा इनका पूरा नाम है, जो कि यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि 1 सितंबर 2014 से ये कार्यकाल संभाले हुए हैं, जी हाँ, वाजू भाई वाला। और यहाँ की राजधानी होती है दोस्तों बेंगलुरु, नोट कर सकते हैं। जी हाँ, बेंगलुरु जो है यहाँ की कैपिटल सिटी होती है। चलिए आते हैं केरल के ऊपर। केरल के जो राज्यपाल हैं अभी आरिफ मोहम्मद खान हैं, नोट कर सकते हैं दोस्तों, आरिफ मोहम्मद खान हैं। और ये आप तस्वीरों में इनको देख सकते हैं। 6 सितंबर 2019 को ये ज्वाइन किए हैं यहाँ पे, ठीक है, ध्यान रखिएगा यहाँ पे इस क्वेश्चन को पूछा जा सकता है, ठीक है, कब इनकी ज्वाइनिंग थी। तो दोस्तों सवाल बनता है केरल के मुख्यमंत्री का नाम क्या है और राजधानी। बिल्कुल ध्यान रखिएगा केरल के मुख्यमंत्री के नाम दोस्तों क्या है यहाँ पे। राजधानी तो देखिए आप, केरल की राजधानी दोस्तों तिरुवनंतपुरम है, जिसको हम लोग त्रिवेंद्रम कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। और केरल के मुख्यमंत्री का नाम क्या है यहाँ पे नोट कर लीजिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में। जी हाँ, पिनरई विजयन, क्या नाम है उनका? पिनरई विजयन, नोट कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर गुजरात। गुजरात के राज्यपाल का नाम है आर्यव्रत, आचार्य देवव्रत, सॉरी <laughs> आचार्य देवव्रत, ठीक है, इसको आर्यव्रत से मैंने याद रखा हुआ था, ट्रिक है ये, ट्रिक वाले क्वेश्चन सेट बनाऊंगा मैं आप लोगों के लिए, ठीक है। तो आर्य सॉरी आचार्य देवव्रत, ठीक है, तो देवव्रत जो है दोस्तों यहाँ पे ये 22 जुलाई 2019 को ज्वाइन किए थे, अपना पदभार संभाले थे। लेकिन यहाँ पे गुजरात के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? बिल्कुल विजय राम निकल रूपानी, नोट कर सकते हैं, विजय राम निकलाल रूपानी इनका नाम है दोस्तों, जो कि यहाँ के मुख्यमंत्री के रूप में पदभार संभाले हैं, ठीक है दोस्तों। इनसे पहले यहाँ के मुख्यमंत्री थे यह हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर गोवा। दोस्तों गोवा की राज्यपाल का नाम है सत्यपाल मलिक और इनकी ज्वाइनिंग 3 नवंबर 2019 को हुई है, ठीक है, अभी 216 दिन का ही कार्यकाल हुआ है। तो गोवा के मुख्यमंत्री का नाम बताइए और इसकी राजधानी। देखिए राजधानी तो पणजी होती है, आप सभी को पता है, आप लोग घूमे भी होंगे, ठीक है। और गोवा के मुख्यमंत्री कौन है नोट कर सकते हैं, जी हाँ, प्रमोद सावंत, नोट कर सकते हैं दोस्तों, प्रमोद सावंत जो कि एक राजनीतिज्ञ और वर्तमान में गोवा के मुख्यमंत्री हैं, नोट कर सकते हैं प्रमोद सावंत। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे चलते हैं, छत्तीसगढ़ के बारे में बताते हैं आपको। अनुसुईया उइके, देखिए इनकी तस्वीर मिसिंग है यहाँ पे, तो अनुसुईया उइके जो है यहाँ की क्या है तो राज्यपाल हैं। और छत्तीसगढ़ का मुख्यमंत्री कौन है?
प्लीज कमेंट कीजिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में। बिल्कुल उत्तर सही कर रहे हैं। अगर आप लोग उत्तर कर रहे हैं यहाँ पे Bhupesh Baghel is the right answer, note कर लेंगे भूपेश बघेल। 29 जुलाई 2019 को इन्होंने कार्यभार संभाला, ठीक है, राज्यपाल के रूप में अनुसुईया उइके ने। दोस्तों झारखंड पे आते हैं। झारखंड की सूची में यहाँ पे देखा जाए तो हमारे यहाँ के राज्यपाल हैं द्रौपदी मुर्मू, नोट कर सकते हैं। और मुर्मू जो है सरनेम से दो राज्यपाल के नाम है, एक तो यहाँ झारखंड में है और एक और है, मैं आगे बताऊंगा, देखिएगा। 18 मई 2015 को इनकी ज्वाइनिंग थी यहाँ पे। और झारखंड की राजधानी रांची होती है और झारखंड के मुख्यमंत्री कौन है? बिल्कुल Hemant Soren is the right answer. जिनका उत्तर हेमंत सोरेन आ रहा है उत्तर सही कर लीजिएगा। अगला प्रश्न पे चलते हैं। तमिलनाडु के राज्यपाल का नाम है बनवारी लाल पुरोहित, नोट कर सकते हैं बनवारी लाल पुरोहित यहाँ के राज्यपाल हैं तमिलनाडु के। और यहाँ के मुख्यमंत्री कौन हैं? तमिलनाडु के मुख्यमंत्री कौन हैं? चलिए कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। के पलानीस्वामी, के पलानीस्वामी नोट कर सकते हैं दोस्तों, के पलानीस्वामी। दोस्तों तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई होती है, नोट कर सकते हैं आप लोग। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट चलते हैं तेलंगाना। तेलंगाना एक नया राज्य बना है आंध्र प्रदेश से अलग होके। यहाँ के राज्यपाल बनी है तमिलसाई सुंदरराजन, नोट कर सकते हैं। चलिए तमिलसाई सुंदरराजन जो है यहाँ की क्या बनी है? राज्यपाल बनी है। दोस्तों यहाँ पे बता देना चाहते हैं कि 8 सितंबर 2019 को इनका पदभार संभाला है इन्होंने। तेलंगाना के मुख्यमंत्री का नाम बताइए। बिल्कुल केसी राव, यानी कि कलवा कुंतला चंद्रशेखर राव, इनका पूरा नाम है। क्या है? कलवा कुंतला चंद्रशेखर राव इनका पूरा नाम है, जो कि यहाँ के मुख्यमंत्री बने हैं दोस्तों, नोट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे दोस्तों नागालैंड से। नागालैंड के राज्यपाल हैं रविंद्र नारायण रवि। जी हाँ, आप देख सकते हैं तस्वीरों में इनको। 1 अगस्त 2019 को इन्होंने भी कार्यभार संभाला है। तो जितने भी यहाँ पे लेटेस्ट गवर्नर ने अपने कार्यभार संभाले हैं उन सबके नाम दिए हमने यहाँ पे आपके लिए। ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बनता है, इसलिए हर क्वेश्चन का आंसर मैं जो पूछ रहा हूँ यहाँ पे दीजिएगा। नागालैंड के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? बिल्कुल नेफ्यू रियो, नोट कर सकते हैं दोस्तों, एक भारतीय राजनीतिज्ञ हैं जो कि भारत के राज्य नागालैंड के वर्तमान के पूर्व यहाँ पे मुख्यमंत्री हैं, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। और ये लगातार 3 बार से यहाँ के मुख्यमंत्री बने हुए हैं नेफ्यू रियो। अगला क्वेश्चन पे चलते हैं, पंजाब। जी हाँ, पंजाब के राज्यपाल हैं दोस्तों विजेंद्र पाल सिंह बदनौर। जी हाँ, नोट कर सकते हैं इनको, आप तस्वीरों में देख सकते हैं यहाँ पे। जी हाँ, और ये 22 अगस्त 2016 को कार्यभार संभाले थे, अभी तक 3 वर्ष दो, दो सौ उनासी दिन हुए हैं। और दूसरी चीज़ यहाँ पे कि राज्यपाल तो ठीक है, पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ होती है जो कि एक खुद में केंद्र शासित प्रदेश है। और पंजाब का मुख्यमंत्री कौन है?
तो याद रखिएगा दोस्तों, पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह, ठीक है, नोट कर लीजिएगा, कैप्टन अमरिंदर सिंह। अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए पश्चिम बंगाल पे आते हैं। पश्चिम बंगाल के जो राज्यपाल हैं इनका नाम है दोस्तों जगदीप धनखड़। नोट कर सकते हैं, यहाँ की राज्यपाल हैं जो कि 30 जुलाई 2019 को ये भी ज्वाइन किए हैं। और ये सारे के सारे लेटेस्ट करंट अफेयर से जुड़े हुए चीज़ें हैं दोस्तों, है ना। तो इसलिए आपको ये ध्यान रखना होगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और ये मैं आपको 14 जून को अपडेट तो दे रहा हूँ, लेकिन इसके बाद अगर कोई बदलाव होता है तो आप लोग उसको चेक करके जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। चलिए यहाँ पे दोस्तों जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं दोस्तों ममता बनर्जी, और यहाँ के जो कैपिटल सिटी है वो है कोलकाता। आते हैं बिहार, ये है हमर बिहार। जी हाँ, हमर बिहार यानी कि बिहार का जो राज्यपाल बने हैं वो बने हैं फागू चौहान। नोट कर सकते हैं, तस्वीरों में इनको आप देख सकते हैं। 29 जुलाई 2019 को ये बने हैं, अभी नए कार्यकाल संभाला है इन्होंने, 313 दिन हुए हैं। और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं दोस्तों मिस्टर नीतीश कुमार, जो कि यहाँ पे तीसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं, ठीक है, नोट कर सकते हैं। और मुख्यमंत्री के अलावा बिहार की राजधानी होती दोस्तों यहाँ पे पटना। चलिए question number next, Manipur. Manipur के जो हैं यहाँ पे राज्यपाल हैं नजमा हेपतुल्ला, ठीक है, जिन्होंने 15 सितंबर 2014 को अपना कार्यभार संभाला है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, इनका कार्यकाल लगभग पूरा हो चुका है, लेकिन अभी यहाँ पे इनके बदलाव नहीं किए गए हैं, जो कि कार्यकाल इनका 5 साल का और 6 साल का भी हो सकता है। जी हाँ, वैसे यहाँ पे कार्यकाल सिर्फ और सिर्फ 5 ही साल का होता है, लेकिन यहाँ पे ये क्या राष्ट्रपति को अपना इस्तीफा देकर भी सेवानिवृत्त हो सकते हैं। और अभी देखिए लॉकडाउन की स्थिति है पूरे देश में, इसलिए ये सारे बदलाव जो जहाँ जहाँ के राज्यपाल का अभी समय काल पूरा हो गया है वो बदलाव अभी नहीं किए गए हैं, ठीक है। 6 महीने का समय और लिया जा सकता है, जैसा कि संविधान में हमारे प्रावधान है, ठीक है। मध्य प्रदेश की तरफ चलते हैं। जी हाँ, यहाँ के राज्यपाल हैं लालजी टंडन जी, ठीक है, लालजी टंडन। और ये 29 जुलाई 2019 इन्होंने पदभार संभाला है। जी हाँ, लेकिन यहाँ पे तब तक बहुत सारे बदलाव हुए हैं। हाल ही में अभी कांग्रेस के पार्टी की यहाँ पे सरकार बनी थी, जिसके मुख्यमंत्री बने थे दोस्तों कमलनाथ, जिनकी पार्टी का बहुमत साबित नहीं होने पे अब यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी ने फिर से अपना एक स्थापित्व जमाया और फिर से यहाँ पे शिवराज सिंह चौहान को मुख्यमंत्री बनाया गया। यहाँ की राजधानी होती है दोस्तों भोपाल। तो याद रखिएगा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और जो यहाँ का कैपिटल सिटी है वो भोपाल है।
चलिए महाराष्ट्र चलते हैं। महाराष्ट्र के राज्यपाल का नाम है भगत सिंह कोश्यारी। ये 5 सितंबर 2019 को ये भी लेटेस्ट यहाँ पे ज्वाइनिंग है इनकी, 275 दिन हुए हैं, लेकिन उद्धव ठाकरे यहाँ के बने हैं दोस्तों मुख्यमंत्री। नोट कर सकते हैं, उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री बने हैं और यहाँ की राजधानी होती है मुंबई। चलिए मिजोरम चलते हैं दोस्तों। मिजोरम के राज्यपाल हैं दोस्तों पी एस श्रीधरन पिल्लई। नोट कर सकते हैं, 5 नवंबर 2019 को ये जी हाँ कार्यभार संभाले अपना। 214 दिन लगभग हुए हैं, ज़्यादा हुए होंगे, ठीक है। ये चूँकि मैंने पीडीएफ जो है बनाया है कुछ दिन पहले ही, तो अब हर दिन बढ़ ही रहा है, तो दिन से मतलब मत रखिएगा, इनकी ज्वाइनिंग डेट याद रखिएगा मेनली आप लोग यहाँ पे, ठीक है। और पी एस श्रीधरन पिल्लई जो है यहाँ के राज्यपाल हैं। मिजोरम के मुख्यमंत्री कौन है? चलिए आंसर कीजिएगा दोस्तों, मिजोरम के मुख्यमंत्री कौन है? जोरामथंगा। नोट कर सकते हैं, जोरामथंगा। नोट कर लीजिएगा यहाँ पे आंसर क्या होगा, जोरामथंगा। अगला है मेघालय। मेघालय के यहाँ गवर्नर बनाए गए हैं दोस्तों तथागत राय को। 6 जनवरी 2015 को इन्होंने ज्वाइनिंग की थी यहाँ पे। चलिए तो मेघालय के मुख्यमंत्री का नाम बताइए। बिल्कुल वर्तमान में यहाँ पे देखिए तो कनराड संगमा जो है ये प्रधान मुख्यमंत्री हैं यहाँ के मेघालय के। दोस्तों मेघालय के, मेघालय की राजधानी कहाँ है ये बताइए। बिल्कुल शिलोंग याद रखिएगा, it's a right answer Shillong, ठीक है। चलिए राजस्थान आते हैं दोस्तों। राजस्थान की राजधानी जयपुर होती है, पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है, नोट कर लीजिएगा। कलराज मिश्र यहाँ के होते हैं दोस्तों राज्यपाल, और ये 9 सितंबर 2019 को ही कार्यभार संभाले हैं यहाँ पे। आप बताइए यहाँ पे हमें कि राजेश, राजस्थान के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? बिल्कुल यहाँ पे कांग्रेस पार्टी की सरकार है, अशोक गहलोत है यहाँ पे दोस्तों मुख्यमंत्री। नोट कर सकते हैं आप लोग, ये सारी चीज़ें आप नोट करते रहिए जो चीज़ें मैं आपसे पूछ रहा हूँ, ठीक है। बाकी ये पीडीएफ तो मैं आपको शेयर कर ही दूंगा, लेटेस्ट है, ठीक है। सिक्किम के देखिए यहाँ पे राज्यपाल हैं दोस्तों गंगा प्रसाद, नोट कर लीजिएगा। 26 अगस्त 2018 को ये कार्यभार संभाले हैं, तो गंगा प्रसाद है यहाँ के, जी हाँ, क्या तो राज्यपाल। सिक्किम के मुख्यमंत्री कौन है? जी हाँ, आंसर कीजिएगा प्रेम सिंह तमांग। नोट कर लीजिएगा प्रेम सिंह तमांग, नोट कर लीजिएगा इनका नाम है। दोस्तों सिक्किम की राजधानी कहाँ है?
बिल्कुल गंगटोक, याद रखिएगा Gangtok is the right answer. Question number next, Haryana चलते हैं। हरियाणा की भी राजधानी दोस्तों चंडीगढ़ होती है, जो कि एक केंद्र शासित प्रदेश है और केंद्र शासित प्रदेश होने के अलावा वो खुद का भी राजधानी है वो केंद्र शासित प्रदेश का। यहाँ के जो गवर्नर हैं वो सत्यनारायण आर्य हैं और ये 22 अगस्त 2018 को नियुक्त किए गए हैं यहाँ पे गवर्नर के रूप में। ठीक है, हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन है अभी? जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पे मनोहर लाल खट्टर, बिल्कुल जिनका उत्तर आ रहा है सही उत्तर कर रहे हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है दोस्तों, हिमाचल प्रदेश। जी हाँ, हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल हैं दोस्तों बंडारू दत्तात्रेय, नोट कर लीजिएगा। 11 सितंबर को इनकी ज्वाइनिंग थी। और हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों, Jairam Thakur is the right answer, जिनका उत्तर आ रहा है Jairam Thakur is the right answer. और हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला होती है, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। जी हाँ, हिमाचल प्रदेश की राजधानी क्या होती है दोस्तों? शिमला। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। त्रिपुरा, त्रिपुरा के जो गवर्नर हैं वो है रमेश बैस, नोट कर सकते हैं, जो कि 29 जुलाई को यहाँ पे इनकी ज्वाइनिंग है। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री कौन है? विप्लव कुमार देव, नोट कर सकते हैं दोस्तों, Biplab Kumar Deb is the right answer. और त्रिपुरा की राजधानी कहाँ है? बिल्कुल अगरतला, याद रखिएगा दोस्तों, Agartala is the right answer, note कर लेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अब केंद्र शासित प्रदेशों पे चलते हैं। चलिए आंसर आप लोग यहाँ पे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। अंडमान निकोबार में देखिए यहाँ पे राज्यपाल नहीं होते हैं, यहाँ पे उपराज्यपाल होते हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं। तो यहाँ पे अंडमान निकोबार द्वीप समूह के उपराज्यपाल कौन बने हैं? तो देवेंद्र सिंह जोशी, याद रखिएगा देवेंद्र सिंह, देवेंद्र कुमार जोशी 8 अक्टूबर 2017 को बनाए गए हैं। यहाँ उपराज्यपाल भी दोस्तों 5 साल के लिए नियुक्त किया जाता है, ये आप ध्यान रखिएगा। दोस्तों अंडमान निकोबार का कैपिटल सिटी कहाँ है? बिल्कुल आंसर रखिएगा पोर्ट ब्लेयर होता है दोस्तों अंडमान निकोबार का, जी हाँ कैपिटल सिटी। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पे एक हमारा जम्मू कश्मीर। देखिए ये केंद्र शासित प्रदेश बन गया है क्योंकि यहाँ से 370 धारा हटाई गई है, जी हाँ, और अब ये केंद्र शासित प्रदेश दो क्षेत्रों में बटा है, एक लद्दाख और एक जम्मू कश्मीर। तो यहाँ के उपराज्यपाल होते हैं दोस्तों गिरीश चंद्र मुर्मू। मैंने आपको क्या कहा था, झारखंड का याद रखिएगा, उनका भी सरनेम मुर्मू है, ठीक है, यहाँ भी इनका नाम जो है सरनेम मुर्मू से ही है, तो ये दोनों थोड़ा सा कंफ्यूज मत होइएगा बिल्कुल आप लोग, ठीक है। 31 अक्टूबर 2019 को इन्होंने कार्यभार संभाला है। जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर होती है और विंटर में जम्मू हो जाती है, ठीक है।
चलिए दिल्ली, दिल्ली के उपराज्यपाल हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं दोस्तों अनिल बैजल। आप लोग अरविंद केजरीवाल यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और आप लोग सुनते होंगे उनके आ, दोस्तों बातों में कि एलजी साहब ने ऐसा कह दिया, एलजी साहब ने ऐसा कर दिया, तो वो इन्हीं की बात करते हैं, अनिल बैजल जी की। यह 31 दिसंबर 2016 को इन्होंने पदभार संभाला है दिल्ली में। दिल्ली की राजधानी दिल्ली ही होती है। चलिए क्वेश्चन नंबर, नई दिल्ली है, नई दिल्ली की राजधानी वैसे तो। पौंडीचेरी, पौंडीचेरी के उपराज्यपाल हैं दोस्तों किरण बेदी। ये इनको आप लोग पर्सनैलिटी को जानते भी होंगे। जी हाँ, पौंडीचेरी की Capital कहाँ है? आंसर कीजिएगा, पौंडीचेरी का Capital सिटी। बिल्कुल जी हाँ दोस्तों, आंसर करेंगे यहाँ पे जल्दी से। पौंडीचेरी की राजधानी कहाँ है? जल्दी से आंसर कीजिए कमेंट बॉक्स में। और यहाँ पे मुख्यमंत्री नहीं होते हैं, ठीक है, कुछ राज्यों, कुछ उप, जो केंद्र शासित राज्य हैं वहाँ पे नहीं होते हैं, तो इसकी राजधानी पौंडीचेरी खुद ही होती है, आप ध्यान रखेंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए लद्दाख, लद्दाख दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ के उपराज्यपाल बने हैं राधा कृष्ण माथुर, ठीक है, राधा कृष्ण माथुर बने हैं 31 अक्टूबर को। इसका Capital सिटी है दोस्तों, याद रखिएगा, जी हाँ, Kargil is the right answer. Okay, इतना काफी है, खत्म हो गया है यहाँ पे पूरा सेट आपका। लेकिन सवाल मेरा आपसे तीन यहाँ पे है, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए जाके आप लोग जल्दी से। जी हाँ, वो कौन कौन से राज्य हैं, जैसे कि केंद्र शासित राज्य जो कि यहाँ पे मैंने नहीं दिए हैं, जैसे दमन एंड दीव, जी हाँ, दमन और दीव, और किसके, कौन से केंद्र शासित राज्य का विलय हुआ है एक साथ, याद रखिए ये क्वेश्चन पूछेगा एग्जाम में। दमन और दीव किसके साथ विलय हुआ है, तो आप लोग आंसर नीचे कीजिएगा, नीचे कमेंट बॉक्स में। वहाँ के राज्य उपराज्यपाल किसको बनाया गया है वो कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन के आंसर आप लोग यहाँ पे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं हम लोग। और आज जितना भी यहाँ पे मेरे को अपडेट दिए गए थे उन सभी अपडेट्स को मैंने आपको बताए हैं। जी हाँ, भारत के केंद्र शासित प्रदेशों की सूची, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कौन कौन से हैं, मैं आपको एक बार रिपीट कर देता हूँ। जी हाँ, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, चंडीगढ़, दादर नगर हवेली और दमन दीव का विलय हुआ है। आप लोग थोड़ा नोट कर लीजिए, मैंने बता ही दिया आपको, दादर नगर हवेली और दमन दीव का। लेकिन यहाँ के उपराज्यपाल कौन बने हैं ये आपको बताना है। फिर है दोस्तों लक्षद्वीप और पुडुचेरी, ठीक है, और एक दिल्ली है, और हमारा केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर और लद्दाख बना है। तो ये कुल मिला के हमारे पास अब यहाँ पे आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। नाम नोट कर लीजिएगा, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, दिल्ली, अंडमान निकोबार, चंडीगढ़, दादर नगर हवेली और दमन दीव एक हो गया है, ठीक है, ये सातवां है और आठवां है लक्षद्वीप और पौंडीचेरी, ठीक है, सातवां है लक्षद्वीप और आठवां है पौंडीचेरी, ठीक है। तो ये आप नोट कर लीजिएगा। तो यहाँ से मैंने सारे आपको अपडेट दिए करंट अफेयर के रिगार्डिंग। अगर देखा जाए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में कहीं ना कहीं जरूर इसके बारे में पूछा जाता है। राज्य के मुख्यमंत्री और राज्य के उपराज्यपाल और उसकी राजधानी, ये तीन चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे कवर कराई है दोस्तों। इस वीडियो का पीडीएफ मैं आपको शेयर कर दूंगा YT Education के टेलीग्राम पे, तो वहाँ से जाके इसको डाउनलोड कीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद जितना समय आपने दिया यहाँ पे हमारे साथ उसके लिए। Bye bye.